Welcome to Grip2Grasp classes. Students, आपको मालूम है कि हमने English Formulae को स्टार्ट किया है। आज हम जिस फार्मूले को इस्तेमाल करेंगे, The use of Hence, Hence का इस्तेमाल पढ़ेंगे। इसका मतलब है पस, लिहाजा। तो चलिए एग्जाम्पल की तरफ आते हैं। बाहर बारिश हो रही है, बस मैं बाहर नहीं निकल सकता। बाहर बारिश हो रही है, तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का टेंस है, सेंटेंस है ये। It is raining outside door या आउटडोर्स, आउटसाइड द डोर या आउटडोर्स, आप दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। It is raining outdoors, बाहर बारिश हो रही है। Hence, पस मैं बाहर नहीं निकल सकता। I cannot come out. बाहर फायरिंग हो रही है, बस मैं नहीं जाऊंगा। Shooting is taking place outdoors. बाहर फायरिंग हो रही है। Shooting is taking place outdoors. बस मैं नहीं जाऊंगा। Hence I won't go out. मैं बाहर नहीं जाऊंगा। तीसरा सेंटेंस है, वो सिगरेट पी रहा है, बस मैं उसके नज़दीक नहीं बैठूंगा। वो सिगरेट पी रहा है, he smoking, hence I shall not sit near him. तो यहाँ हमने शैल लगाया है, आप विल भी लगा सकते हैं क्योंकि आजकल तमाम प्रोनाउंस के साथ विल भी लगाया जाता है। आई और वी के साथ शैल और बाकी के साथ विल। और आजकल जैसे आपको बताया है कि सबके साथ विल लगता है, चाहे आई हो चाहे वी हो, लिहाजा आपकी मर्ज़ी, आपने शैल आई और वी के साथ शैल लगाना है या विल लगाना है, it is up to you. अगला सेंटेंस है, वो बीमार है, बस उसे चाय का कप दे दो। वो बीमार है लिहाजा उसे चाय का कप दे दो।
He is ill so give him a cup of tea. तो यहाँ हमने सो का इस्तेमाल पढ़ा है, लिहाजा पीछे हेंस पढ़ा था तो यहाँ सो का इस्तेमाल पढ़ रहे हैं हम, द यूज़ ऑफ सो। तुम पागल हो इसलिए तुम घर जा सकते हो। You are mad so you can go home. So पस लिहाजा। शहजाद खाना खा चुका है, बस उसे इधर ही रहने दें। शहजाद खाना खा चुका है, शहजाद हैज़ ईटन मील। बस यानी लिहाजा, ताहम लेट हिम लिव हियर, उसको इधर ही रहने दें। ये नीचे ग्रेस्प है, एक्सरसाइज है, उर्दू में इसमें सेंटेंसेस लिखे गए हैं और साथ ही नीचे लास्ट में ये डिक्शन है। ये ग्रेस्प में जो इस्तेमाल होने वाले जो वर्ड्स हैं उनको नीचे लिख दिया गया है, चंद एक को लिखा है। तो आप इस एक्सरसाइज को इंग्लिश में ट्रांसलेट कीजिएगा और अगर आपको कहीं कोई कन्फ्यूज़न हो, कोई कहीं बात समझ ना आ रही हो तो आप लाजमी इनबॉक्स में पूछ सकते हैं। ओके ओके स्टूडेंट्स, आप इस ग्रेस्प को इंग्लिश में ट्रांसलेट कीजिएगा। जहाँ भी आपको कोई कन्फ्यूज़न हो, कोई मुश्किल पेश आए तो आप इनबॉक्स में आके, कमेंट्स में आके पूछ सकते हैं। इस लेसन को अच्छी तरह याद करें। नेक्स्ट लेसन तक अपना ख्याल रखिएगा। Take care and goodbye.